हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में प्लम्बिंग हूँ मैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि sensor का मेज़रमेंट और यूरिनल का मेज़रमेंट कैसे क्या लेना होता है ताकि वो अच्छे से लगा सके हम। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, स्किप ना करें। आप जो ये देख रहे हो ये sensor है, तो हमने sensor ये दीवार से लेके पूरा वो दीवार तक लगाया है। यहाँ पे दस sensor लगेगा जो हमने पहले से ही लगा दिया है। अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मैंने ये sensor को लगाने के लिए कितना मेज़रमेंट लिया है, कितना इंच लिया है। तो मैं अभी आपको ये बताता हूँ। ये यहाँ पे मैंने जब मेज़रमेंट किया इसका तेईस इंच आया है, ये डोरी से लेके ये डोरी तक, और हमारा जो सेंटर आ रहा है वो साढ़े ग्यारह इंच का है। और जितना भी sensor है उन सब का मेज़रमेंट सेम ही है, सबका तेईस इंच का ही है। और इस साइड भी जो है sensor इसका भी सेम ही है। हमारा यूरिनल का आउटलेट और इनलेट के बीच में जो डिस्टेंस है वो 430 का है, और यूरिनल और फ्लोर के बीच का जो डिस्टेंस है वो 530 का है। हमने sensor के हिसाब से आउटलेट का मेज़रमेंट रखा है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, यूरिनल का आउटलेट से और फ्लोरिंग के बीच में जो डिस्टेंस है वो 530 का ही है, जो पौने इक्कीस इंच का होता है। फ्लोर और sensor के बीच में जो डिस्टेंस है वो 1200 का है, जो 47 यानी कि सैंतालीस इंच का होता है। ये आप टेप में भी देख सकते हो, यहाँ पे 1200 आ गया है, ये जहाँ पे मैंने उंगली रखा है। यहाँ पे हमने यूरिनल का जो पाइप है आउटलेट का वो 50 एम एम का है। जित ये जो यहाँ पे मैंने चार यूरिनल का आउटलेट लगाया है वो चारों का एक ही कनेक्शन करके वो सीधा पी ट्रैप में कनेक्ट कर दिया है, और दो इंच का स्लोप है इसमें। हमने पी ट्रैप में कनेक्शन इसलिए दिया है, पी ट्रैप में क्या होता है उसका जो पाइप होता है वो बड़ा होता है तो पानी उसमें जल्दी अंदर चला जाता है और फिर बाहर निकल जाता है। और सेम हमने इस साइड भी ऐसा ही पी ट्रैप से कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पर भी हमने सेम ही कनेक्शन दिया है, बस ये लंबा कनेक्शन है इसलिए बीच बीच में हमने टी लगा दिया है। और इसका जो स्लोप का जो इंच है वो चार इंच का है, और कोई जाम कोई प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा। ये हमारा पाइप का कनेक्शन है जो इनलेट होगा, और इसमें जो हमने पाइप यूज़ किया है इनलेट के लिए कनेक्शन का वो दो इंच का है। ये पाइप डेढ़ इंच का है, ये सवा इंच का है और ये भी सवा इंच का है। और हमने ये प्रेशर अच्छे से मेंटेन रहे इसलिए हमने ऐसा किया है। ये पूरा प्लान में आता है तो हमने प्लान को फॉलो किया है। बस आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर।